दिन्याहू का वोर्ड ट्राइंगल तैयार हो चुका है हम आस पर लगातार हमले के बाद अब लिबनान में इस्राइल ने अपने दूसरे बड़े दुश्मन को हराने की पूरी तैयारी कर ली है वह हजबुल्ला के साथ साथ सीरिया भी बहुत मुश्किल में पड़ गया है 24 खंटे के अंदर लिबनान में इतने बम मारे गए हैं कि हजबुल्ला थंडा पड़ गया है ये दावाब इस्राइल में किया जा रहा है फिर फायर हुआ दूसरा रॉकेट इसके बाद लॉंच हुआ तीसरा रॉकेट हमास के रॉकेट लॉंच होते हुए इतनी साफ तजबीरें आप पहली बार देख रही है एक के बाद एक हमास दस रॉकेट फायर करता है इस्राइल की शेहर टार्गेट पर है और घाजा में बंबारी के खिलाब हमास ने अपना रॉकेट वाला गोदाम खोल दिया है लेकिन ऐसे हमलों और घाजा पर बंबारी जारी रखने के बीच नेतन्याहू ने अपना वार ट्रैंगल तयार कर दिया है नेतन्याहू के वार ट्रैंगल में सबसे बड़ा कोना गाजा में हमास का पूरी तरह खात्मा है नेतन्याहू के वार ट्रैंगल में दूसरा बड़ा कोना लेबनन में हिजबुल्ला का अंत है जबकि नेतनियाहू के वार्ट ट्रेंगल का तीसरा सबसे खतरना कोड़ा है सीरिया जहाँ पर इस्राइल के एरपोर्स ने हमले तेज कर दिये हैं ये तीनों जगए या देश इस्राइल के बॉर्डर से लगे हुए है और इस्राइल इन्हें अपने खिलाफ सबसे बड़ा खत्रा मानता है इस्राइल ने सीरिया के अंदर कई सैन्य छेकानों को टार्गेट किया है ये इन्फरा रड वीडियो ऐसे ही एक हमले का है इस्राइल का दावा है कि सीरिया की तरफ से उस पर कई तरफ से बंबारी हुई है और अब उसकी एरफोर्स का ये हमला सीरिया को मूतोर जवाब है ये हैं इस्राइल का F-16 फाइटर जेट रात भर बंबारी के लिए तयार है साथ में हैं इस्राइल का F-15 फाइटर जेट दोनों ही इस्राइल के सबसे बड़े मिशन के लिए लगातार तयार रहते हैं इन विमानों में दोनों विंक्स पर लगे हैं दो-दो बड़े बम यानि हर विमान पर चार बहुत ही खतरनाक बम इस बम का नाम है जेटांग यही बम है जिससे इस्राइल ने गाजा में बड़ी तबाही मचाई है और अब यही बम सीरिया के छेकानों पर गिराया जा रहा है यही बम इस वक्त हमास, हेजबुल्ला और सीरिया के लिए सबसे बड़ा खलनायक बम बन चुका है हर एक बम का वजन साड़े 900 किलो से जादा है यानि हर विमान पर करीब 4000 किलो बारूद लोड किया जाता है और फिर यह विमान इन चार तबाही वाले बम लेकर उड़ जाते है जब यह बम रात में फटता है तो ऐसा थमाका होगा इसरेल को अमेरिका से मिले इस बम ने बहुत तबाही मचाई है इसरेल और लेबनन के बॉडर पर बंबारी देखिए हिजबुल्ला के छेकानों को इसरेल चुन चुन कर टार्गेट कर रहा है पूरा महीना लाल अक्टूबर बन चुका है लाल अक्टूबर यानि हर तरफ खून ही खून और अब नवंबर की शुरुआत से पहले ही घाजा के साथ लेबनन और सीरिया पर लगातार अटैक होने लगा है इसरेल इस स्वक्ट घाजा में हमास लेबनन में हिजबुला और सीरिया में एक साथ आपरेशन कर रहा है इसरेल की एरपोर्स के सैक्डों जहाज इस स्वक्ट 24 घंटे उडान बर रहे है और इन तीनों जगए पर बंबारी का ओर्डर मिलते ही बम गिराने का बटन दबा देते है द्राइल ने आप तस्वीर साफ तोर पर देख सकते हैं धुए का घुबार आपको नजर आएगा हम उस मौके पर बिल्कुल नहीं लेकिं दूरी से हम आपको तस्वीर दिखा रहे हैं लगातार इसराइल जो दक्षडी लेबनान के सरहदी इलाके हैं उन पर हमला कर रहा है अब तक का सबसे बड़ा हमला हम कह सकते हैं देखे पिछले कई दिनों से हम इस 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 इलाकों में रिपोर्टिंग कर रहे हैं हमको इतना बड़ा हमला अभी तक नहीं दिखा है हम तस्वीर आप देखे भूमत दिसागर के उपर धूए का गुबार आप देख सकते हैं इसरेल समझ चुका है कि उसके हमलों को कोई चैलेंज नहीं कर सकता इसकी बड़ी वजब भूमत दिसागर में खड़े अमेरिका के दो करियर स्ट्राइक ग्रुप हैं यानि दो एरक्राफ्ट करियर और उनकी साथ कई डिस्ट्रॉयर वाले दो बड़े जंगी बेडे समंदर में ऐसी ताकत दिखा कर अमेरिका बताना चाहता है कि वो इसरेल की मदद के लिए 2400 गंटे तयार है यही भरोसा है जिसकी वज़े से घाजा में इसरेल की बंबारी बिना किसी रोक टोक के जारी है इस बंबारी की शुरवाद 7 अक्टूबर के बाद से हुई क्योंकि पहले हमास ने इसरेल में 1400 लोगों को मारा और अब इसरेल ले रहा है बहुत ही खौफनाग बगला अक्टूबर में ही पश्ची मेश्या का यह हिस्सा 11000 मौतों का गवाब बना था 11000 मौत बहुत ही बड़ा आंकड़ा है लेकिन अब डर ज्यादा है हमले लेबनन की देहलीद से आगे बढ़ चुके हैं इसरेल ने लेबनन बॉर्डर पर हमले तेज कर दिया है और इसकी एक बहुत बड़ी वज़ा है हिस्बुल्ला के कई हमलों ने इसरेल की बहुत ज्यादा बैज़दी कर दिया है हिस्बुल्ला एक के बाद एक कई मिसाइल फायर कर रहा है एंटी टैंक मिसाइल से उसने इसरैल के कई अड़े बहुत ही सटीक हमलों में उड़ा दिये हैं पहला हमला टावर होड गया दूसरा हमला रेडार तबाह हो गया तीसरा हमला एक और अड़ा तहस नहस हो गया यह जगह है लेबनन और इसरैल के बॉर्डर पर शीबा फार्म्स का इलागा दुनिया के सबसे खतरनाक बॉर्डर्स में से और यहां बने हैं इसरैल के पांच बहुत ही खतरनाक अड़े अड़ा नमबर एक अड़ा नमबर दो अड्डा नमबर 3 अड्डा नमबर 4 अड्डा नमबर 5 ये जग्य गोलान की पहाडियों के उत्तर में है और यहाँ पहाडों की उचाई 15-100 मीटर तक है नीचे लेबनन का इलाका है और यहीं से अटैक लॉंच किया गया इस ग्राफिक से समझ सकते हैं कि इस इलाके की टोपोग्राफी कौन कहां मौझूद है कौन सा इलाका किसके पास है सबसे पहले इसरैल का अड्डा नमबर 8 शतुला इलाके में बने इस सड़े पर हिजबुल्ला ने किया पहला हमता हिस्पुल्ला ने कॉर्नेट मिसाइल से अटैक किया जो सीधे जाकर इस्पुल्ला की बेंच देखकर इस्पुल्ल के केम्प में खलबली सी मच गई है क्योंकि निशाना भी दिल्कुल सठीक लगा और टावर पूरी तरह तबाह हो गे इसके बाद टार्गेट बना इस्राइल का अड़्डा नमबर दो ये भी शतुला इलाके में है और यहां हेजबुल्ला ने किया दूसरा हमला अड़्डा नमबर दो हेजबुल्ला का दूसरा टार्गेट इस बार हेजबुल्ला ने BGM-71 T.O.W. Anti-Tank मिसाइल का इस्तिमाल किया अमेरिका में बनी ये मिसाइल इतनी सतीक है कि इसने ठीक रेडार स्टेशन को तबाह कर दिया ऐसा निशाना देखकर कोई भी दुश्मन डर जाएगा इसके बाद टार्गेट बना इस्रेयल का अट्डा नमबर थी ये भी शतुला इलाके के करीब है और यहां हेजबुल्ला ने किया तीसरा हमला अट्डा नमबर थी हेजबुल्ला का तीसरा अट्डा इस बार हेजबुल्ला ने Concurs Anti-Tank Guided Missile फायर की रूस की ये Wire Guided Missile भी इसरेयल के एक ठिकाने को खत्म कर देती है इसके बाद चौथे और पांचवे अट्डे पर भी हेजबुल्ला अपनी बागी मिसाइलों और Multi Barrel Rocket Launcher से हमला करता है और उनका भी वही हश्र होता है जो बागी अट्डों का हुआ है हजबुल्ला का दावा है कि इन हमलों में इसरेयल को भारी नुकसान हुआ है और उसके कई सैनिक भी मारे गए है हजबुल्ला के ऐसे ही हमलों के बाद इसरेयल चुम चुम कर बदला ले रहा है वो अब हजबुल्ला को कोई मौका नहीं देना चाहिए इस्राइल लेबनान सीमा के यारीन इलाके में हमारी मौजूदगी है किस तरह से जो लेबनान के सरहदी गाओं है वहाँ पर नितबाहि के निशान है वो देख सकते हैं यह एक इमारत है जिसको निशाना बनाया गया है यहाँ पर कोई नजर नहीं आ रहा देखे सिवाए एक इस तरह से इस बिल्डिंग को निशाना बनाया गया है। इसरैल के जबावी हमलों को देख कर कोई भी नहीं कहेगा टि इस जो आएग इसरैल अब उसे मिठाना चाहता है पिर चाहे वह हस बुलल्ला हो सीरियः हो या फिर इरान। विए आघ कर दो फिए लगैशा से अवजू फिए तो फिस पार्यारी नियुटीरि के पस्टरेश में हम गर जाने पहुती हैं प्रेश हैं विए फुर्ड भी और यहां टो एक कि विए घर सुझार व माद एक जए प्रेशा के लिख दोता आजे हैं इंगि हैं विए यहां प और गाजा के बीच शुरो होई जंग अब पूरी दुनिया को अपनी चपेट में ले सकती है। ये युद लेबनन और सीरिया में तो दाखिल हो ही चुका है। अब पूरा पश्यमेशिया इसकी जड़ में कैसे आएगा। सबको यही डर सता रहा है। हेजबुल्ला इस वक्त इसरेल के जड़ में बड़ा पलीता लगा सकता है। और इसका असर लेबनन की जमीन पर दिखने लगा है। ये दक्षणी लेबनन है। और यहाँ पर इसरेल के हमलों में मारे गए हेजबुल्ला के लड़ाकों का जनासा निकल रहा है। साथ में सैक्रों लोग हैं जो इसरेल से बड़ा लेने की मांग कर रहे हैं। साथ अक्टूबर को हमास के हमले के बाद लेबनन इसरेल का बॉर्डर भी एक्टिव है। यहाँ पर इसरेल ने जितने भी हमले किये हैं। उसमें हेजबुल्ला के 40 से ज्यादा लड़ाके मारे जा चुके हैं। हेजबुल्ला वो संगठन है जिसे इरान से पूरी मदद मिलती है। और इरान हेजबुल्ला को इसरेल के खिलाफ एक बड़े हत्यार के तोर पर इस्तिमाल भी करता आया है। इसलिए अगर हेजबुल्ला को नुक्सान उठाना पड़ रहा है, तो समझ लीजिए कि इरान को भी बड़ा जटका लग रहा है। वैसे नेतन्याहू भी यही चाते हैं, लेकिन उनकी ये ख्वाहिश अब पश्चिमेश्या को बारूद भी करता है।